प्रूट की कीवतों में उच्छाल से एक बाग फिर गौर ने उडान भर ली है NCDX पर गौर गम का भाव जून 2015 के हाई पर पहुँच गिया है कल इंटर डे में भाव गौर गम का ग्याराजार के उपर निकलता नजर आया था और सुबा के कारवाई सत्र में लगबख पांच फिस्दी का उपरी सरकिट भी तेखने को मिला था चालू सीजन में गौर का उत्पादन पिछले साल के मुकावले लगबख आधा रहने की उमीद है हाल में बारिश से नई आवक में देरी से गौर की कीमतों को कुछ सपोर्ट मिल रहा है दो से तीन सालों में गौर का उत्पादन घट कर लगबख आधा रह गया है बाव कम मिलने से किसानों का रुजान भी घटा था किसानों का रुजान मौंफली और कपास में बड़ा है शुरुवात में बारिश में देरी से बुआई भी घटी है कुछ सालों से इंडस्ट्री में भी गौर की जगा अन्य विकल्पों को ज्यादा महत्व दिया गया जिससे गौर की डिमान भी कमी देखने को मिली थी इसकी वज़ा से गौर का उत्पादन भी साल दर साल लगातार घटा रहा और इस बार ना के बराबर बताया जा रहा है क्योंकि बुआई के समय बारिश की गती विदियां ज़्यादा देखने को मिली थी वहीं जानकारों का क्याना है कि आने वाले दिनों में गौर की कीमतों में तेजी बनी रहने की उमीद है वी रपोट, Market Times TV